दोस्तों, जब कभी आप बीमार पड़ जाते हैं या आपको कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे इन्फेक्शन से आपका गला खराब हो जाता है, आपको छींकें आने लग जाती हैं, आपके कान में दिक्कत हो जाती है, अलग-अलग तरीके के इन्फेक्शन हो जाते हैं और फिर आप डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर आपको दवाइयों के साथ एंटीबायोटिक्स भी खाने के लिए बोलते हैं, क्योंकि जो आपके body में इन्फेक्शन हुआ होता है उसको ठीक करने के लिए antibiotic दवाई ज़रूरी होती है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जो ये antibiotic खा रहे हैं आपके शरीर के लिए क्या ये लेनी ठीक है? दोस्तों, आप antibiotic दवाई खा तो लेते हैं, कई बार क्या होता है कि आप डॉक्टर की सलाह के बिना भी खा लेते हैं। नॉर्मल आप केमिस्ट के पास जाते हैं, गला ख़राब होने लग जाता है, जैसे गला पक रहा है आपका, आप क्या करते हैं केमिस्ट से दवाई लेके आ गए और आप खाना शुरू कर देते हैं। आपका इन्फेक्शन आपको लगता है ठीक तो हो रहा है, लेकिन वो जो antibiotic दवाई है आपके शरीर को नुकसान दे रही है, ये आपको नहीं पता होता। ये एक केमिकल ही होता है, ये आपकी body के immune system को पूरी तरह डाउन कर देता है, जिससे आगे क्या होता है रिजल्ट में कि आपको और ज़्यादा जल्दी इन्फेक्शन पकड़ जाते हैं, आप और जल्दी जल्दी बीमार पड़ने लग जाते हैं। जैसे आपको बुखार हो जाता है, बदलते मौसम में खांसी पकड़ जाती है या आपको छींकें आने लग जाती हैं, आप ऐसे बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। तो दोस्तों, घर में आप एक ऐसी चीज़ बना सकते हैं जो पूरा antibiotic का ही काम करेगी और इसको लेने से आपको कोई भी तरीके के नुकसान नहीं होंगे, बल्कि आपकी जो body का इम्यूनिटी सिस्टम है वो भी इसको लेने से बढ़ेगा और आपका जो इन्फेक्शन है ना वो तो यूं ख़त्म हो जाएगा। सबसे पहले दोस्तों, आप कोई भी अच्छे ब्रांड का एप्पल साइडर विनेगर ले लें। ध्यान रहे दोस्तों, अच्छी क्वालिटी का ही आपने लेना है, नहीं तो आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। और आप दो देसी लहसुन की कलियां ले लें, इनको आप अच्छे से कूट लें। कुछ इस तरीके से आपने कूट लेना है दोस्तों। अब आगे आप एक ब्लेंडर जार ले लें, इसमें आप एक कप जितना एप्पल साइडर विनेगर डाल दें और जो दो देसी लहसुन आपने कूटे थे वो भी आप इसमें डाल दें। और आपने एक खीरा लेना है, इसको आप छिलके समेत रफली ऐसे ही काट के डाल दें और एक चाय का चम्मच जितना आप इसमें जैतून का तेल मिला दें और इसमें आधे नींबू का रस डालना है आपने और ये सारी चीज़ों को आपने अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। ये दोस्तों जो सारा ब्लेंड होके तैयार हुआ है, ये आपकी एक ऐसी दवाई बनी है नेचुरल तरीके से जो आप अपने antibiotic दवाई के बदले लेंगे। इसको आप कोई भी साफ कांच की बर्नी में स्टोर कर सकते हैं और आप इसको फ्रिज में रखें। अब ये आपकी जो दवाई बनी है ना दोस्तों, इसको आपने कब लेना है और कैसे लेना है वो मैं आपको बताती हूँ।
ये जो आपकी दवाई है दोस्तों, इसके आपने दो खाने के चम्मच लेने हैं। दिन में आप दो बार ले लें, एक बार सुबह और एक बार शाम को। और अगर आपको बहुत ही ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन हो रहा है तो आप antibiotic के बदले इसको जितनी क्वांटिटी मैंने आपको बताई है ना, तीन से चार बार भी कर सकते हैं दिन में। कोई इससे आपको नुकसान नहीं होएगा। आप मेरे कहने पे इसको ट्राई करें, antibiotic को लेना छोड़ें और ऐसे बना के अगर आप लेना शुरू कर देंगे तो आपकी body फिट भी रहेगी और आपको कोई इन्फेक्शन आगे भी नहीं पकड़ेंगे। आप इसको ट्राई करें, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई रेमेडी के साथ। Bye bye.